कोटेदार कर रहे हैं अपनी मनमानी दे रहे मजदुरों को गरीबों को काट कर गल्ला साजहांपूर निकोही तरस्तित तिलहर का मामला सरकार हर सम्हों प्रयास कर रहे हैं गरीबों को रासन देने के लिए लेकिन भही पर कोटेदार कर रहे हैं अपनी मनमानी कार धारक को दे रहे 5 किलो की जवाद 4 किलो रासन जब उनसे बात करनी चाही तो कोटेदार ने अपना पला जाय लिया और कहा में गल्ला इसलिए कम दिता क्योंकि उसमें भी खर्चे आता है कोटेदार काला बजारी करके उठा रहे हैं लागडाउन का फैदा गरीब मेजदूरों को लगा रहे हैं चुना आज एक मामला सामने आया है कि ग्राप पर चैथाद गाउन मजरब रहाना विकास खड़नी को ही तहसिल तिलहर जनपर साजाब और उत्तर परदेश जहां पर कोटेदार कर रहा है खुले आम काला बजारी गाउवालों को कहना कि कोटेदार मुहमद रासिद उर्फ बबल्व हर यूनित 25 से 4 किलो अलाजद देता है तो जो उआ हैं तो आपके शम्स्या जाए कि यह लोगों से पैसे लिए लिए रहाये यह कितनों दिनों से कर रहे हैं यह कितनों से हुआ शेकगे हैं हर किसी को बंजन कम देते हैं तो आपने यह नहीं कहा है कि government इतना कुछ हम लोगों के लिए दे रही है फिर आप क्यों काट रहे हो यह काट रहे है इतना यानि हमारा खर्चा होता है वह उसमें से यानि गरीब लोगों का काटते हैं खाते हैं अच्छा आपने कहा नहीं कुछ तो आपको फिर आपका बीपील काड है क्या नहीं उस पर नरेगा वाली किताब तब भी आप से पैसे ले लिए आपने उस जैसे उनसे का नहीं यानि ये पैसा क्यों ले रहे हो और और है पाईसे अच्छा पाइसा मतरी है खितने दिनें हो से एक चार केली दे रहे सबीए नाम एक आ जबाभी जांब तो इस समय तो सरकार भी आप लोगों के हित में चल रही है क्या कहते हैं यह कहते हैं कि आपका क्या नाम है क्या समझे आपकी रहे हैं कितने दिन और यह तो और आपकी पर्ची हाथ में वो क्या है इस पर पैसे मांग रहे हैं इस पर पैसे मांग रहे हैं खब बौकार झाल भी घर अच्छ